हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि YouTube पर नए नए अपडेट्स आते रहते हैं और ये जो नया अपडेट आया है बहुत ही बड़ा अपडेट है, क्योंकि इसमें YouTube ने अपनी खुद की ही नई एप्लीकेशन लॉन्च कर दी है आप सभी के लिए। तो बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियो है। कौन सी एप्लीकेशन है, कौन-कौन से फीचर आपको इस एप्लीकेशन में मिलेंगे, आपको इसे कैसे यूज़ करना है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पर सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, YouTube की तरफ से एक बहुत बड़ी एप्लीकेशन लॉन्च हो गई है जिसका नाम है YouTube क्रिएट। ये बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है। एक तरह से ये एक वीडियो एडिटिंग ऐप है जिसके अंदर आप अपनी YouTube video को एडिट कर सकते हैं और इसमें YouTube खुद आपको एक्सपोर्ट क्वालिटी भी देगा, तो बहुत अच्छी क्वालिटी में आप अपनी वीडियो को प्रोड्यूस कर सकते हैं। अभी तक क्या था, और ये एप्लीकेशन जो है वो बिल्कुल फ्री है। अभी तक ये था कि आप किसी भी एडिटिंग सॉफ्टवेयर का यूज़ करते थे या एप्लीकेशन यूज़ करते थे, जैसे काइन मास्टर हो गया, वीटा हो गया, तो काइन मास्टर जैसे है वो परचेस करनी पड़ती थी, या फिर उसमें अगर आप फ्री यूज़ करते थे तो वो वाटर मार्क आता था। लेकिन ये एप्लीकेशन बिल्कुल फ्री है, यूट्यूब ने खुद लॉन्च की है। इसमें आपको कोई वाटर मार्क भी नहीं मिलेगा और इसमें आपको काफ़ी सारे फीचर्स भी देखने को मिलते हैं। इसके अंदर आप ट्रिम कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, टेक्स्ट लिख सकते हैं, ओवरले कर सकते हैं। इसमें आप ऑडियो भी म्यूजिक लाइब्रेरी से ऐड कर सकते हैं यूट्यूब की। तो बहुत कमाल के फीचर्स इसके अंदर हैं। लेकिन अभी इस एप्लीकेशन को सब लोग डाउनलोड नहीं कर सकते, अभी कुछ लोगों को ही एप्लीकेशन दी गई है। तो आपके कैसे पता लगेगा कि एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर सकते हैं या नहीं, उसके लिए आपको क्या करना है, आपको वाई टी स्टूडियो के अंदर जाना है और वाई टी स्टूडियो में आपको इस तरीके का नोटिफिकेशन आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहा होगा, जैसे मैं यहाँ पे दिखाया हुआ है, ठीक है। इस नोटिफिकेशन में जब आप लर्न मोर पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक आर्टिकल खुल जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। और इसमें जब आप ब्लू बॉक्स पे टिक करेंगे तो आपको ये सीधा प्ले स्टोर पे ले जाएगा और वहाँ से आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है, अभी मुझे भी नहीं मिली है, ठीक है। बहुत जल्दी ये अब धीरे-धीरे सारे क्रिएटर्स को दे दी जाएगी और बहुत जल्दी ये सबको मिल जाएगी एप्लीकेशन। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आपको ये अपडेट कैसा लगा और इस एप्लीकेशन से आपको कुछ फ़ायदा होगा या नहीं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो वो भी आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए थैंक यू.